नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel exam update की गुरुजी YouTube channel पर। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर पहली बार में वीडियो को पहली बार देखने में तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लेना, जिससे कि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो में हमने 2025 एग्जाम फॉर्म से लेकर और तक सब कुछ जाने वाले हैं। वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। चलिए दूसरों करते हैं। NEET 2025 परीक्षा राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी NTA द्वारा मई 2025 के पहले सप्ताह में आयोजित की जाएगी। NEET 2025 स्नातक चिकित्सा पाठ्यक्रमों के लिए सबसे बड़ी प्रवेश परीक्षा है। इस पृष्ठ पर महत्वपूर्ण तिथियों, पैटर्न, पाठ्यक्रम, पात्रता मानदंड, परिणाम, कटोनफ आदि के संदर्भ में परीक्षा का विवरण जानें। उम्मीद है कि NTA जल्द ही अक्टूबर 2024 में एक कॉमन एग्जाम कैलेंडर के जरिए NEET 2025 परीक्षा की तारीख जारी कर देगा। पिछले साल NTA ने सितंबर 2023 में C U E T U G, J E main और UGC net जैसी अन्य प्रवेश परीक्षाओं के साथ-साथ NEET की परीक्षा तिथि की घोषणा की थी। हालांकि अभी तक NTA ने कॉमन एग्जाम कैलेंडर जारी करने की कोई घोषणा या संकेत नहीं दिया है। NEET 2025 परीक्षा पैटर्न और सिलेबस पिछले साल की तरह ही रहने की उम्मीद है। पिछले साल के रुझानों को देखते हुए NEET 2025 परीक्षा की अपेक्षित तिथि रविवार 4 मई 2025 है, जो भारत और विदेशों के 570 से अधिक शहरों में दोपहर 2 बजे से शाम पाँच और बीस बजे तक होगी। NEET 2025 परीक्षा की तिथि की घोषणा अक्टूबर 2024 के अंत तक संभावित रूप से की जाएगी। भारत और विदेशों में 20 लाख से अधिक उम्मीदवारों के परीक्षा में शामिल होने की उम्मीद है। NEET 2025 में सफलता प्राप्त करने का लक्ष्य रखने वाले उम्मीदवारों को अपनी तैयारी अब भी से शुरू कर देनी चाहिए, यदि अभी तक शुरू नहीं की है। आमतौर पर छात्र अपनी NEET की तैयारी लगभग 2 साल पहले से शुरू कर देते हैं, यानी कक्षा 11 से या कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षा पूरी होने के बाद। पहला कदम NEET 2025 के पाठ्यक्रम और परीक्षा पैटर्न से परिचित होना है। तैयारी के साथ-साथ छात्रों को परीक्षा के बारे में अन्य विवरणों के बारे में भी पता होना चाहिए। उनके लिए शिक्षा का यह लेख NEET 2025 के बारे में महत्वपूर्ण तिथियों, पात्रता मानदंड, आवेदन प्रक्रिया, परीक्षा पैटर्न, पाठ्यक्रम, पुस्तकों और तैयारी की रणनीति के बारे में सब कुछ बताता है। NEET 2025 अवलोकन। निम्नलिखित तालिका में NEET 2025 का अवलोकन या परीक्षा की मुख्य बातें दी गई हैं। विवरण विवरण, परीक्षा का नाम, राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा, NEET संचालन निकाय, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी NTA, परीक्षा स्तर राष्ट्रीय स्तर पर स्नातक यूजी परीक्षा परीक्षा आवृत्ति एक वर्ष में एक बार कुल पंजीकरण लगभग 25 लाख। NEET 2024 परीक्षा मोड ऑफलाइन या पेपर पेंसिल आधारित टेस्ट पीबीटी NEET यूजी के माध्यम से प्रस्तावित पाठ्यक्रम MBBS, BDS, BSSC nursing, PMS, BVSSC और एएच परीक्षा शुल्क कोरी रुपए सामान्य ए छह सौ ओबीसी एक हजार आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवार नौ हजार सालान पाँच सौ विदेशी नागरिक। परीक्षा की अवधि एवं समय तीन घंटे और 20 मिनट दोपहर दो बजे से शाम पाँच और बीस बजे तक भारतीय समयानुसार। विषयों की संख्या एवं कुल अंक भौतिक विज्ञान 180 अंक, रसायन विज्ञान 180 अंक, जीव विज्ञान 360 अंक, कुल अंक 720, कुल सवाल 200, 180 प्रयास किए जाने हैं। अंकन योजना प्रत्येक सही उत्तर के लिए प्लस और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक। परीक्षा शहरों की संख्या पाँच सौ सत्तन भारत चौदह विदेश। पेपर की भाषा माध्यम तेरह भाषाएं अंग्रेजी, हिंदी, बंगाली, उर्दू, असमिया, गुजराती, मराठी, ओडिया, कन्नड़, तमिल, मलयालम, पंजाबी और तेलुगु। स्वीकार करने वाले कॉलेज एक हजार छह सौ तेरह कॉलेज। कुल सीटों की संख्या MBBS एक को नाइन दस एक सौ BDS five दस dash eighty eight B M S five two सात सौ बीस B B S C and A H छह सौ three NEET helpline number three I double six nine two ला seven zero zero या मैसो seven five nine one zero email NEET hanta dot A C dot in NEET one and hanta dot A C dot in N I T आधिकारिक website W W dot NEET ten T online dot in W W dot exams ten T days dot in NEET N EET 2025 परीक्षा तिथियां। NEET 2025 की महत्वपूर्ण तिथियां या पूरा शेड्यूल NTA द्वारा समय समय पर घोषित किया जाएगा। NTA द्वारा सबसे पहले परीक्षा तिथि की घोषणा करने की संभावना है, उसके बाद आवेदन कार्यक्रम की घोषणा की जाएगी। नीचे दी गई तालिका में NEET 2025 के लिए संभावित शेड्यूल दिया गया है। घटनाक्रम खजूर NEET 2025 परीक्षा तिथि की घोषणा अक्टूबर 2024 का चौथा सप्ताह। NEET 2025 आवेदन पत्र जारी मार्च 2025 का पहला सप्ताह। NEET 2025 आवेदन पत्र की अंतिम तिथि मार्च 2025 का चौथा सप्ताह। NEET 2025 आवेदन सुधार विंडो अप्रैल 2025 का पहला सप्ताह। NEET 2025 शहर सूचना पर्ची अप्रैल 2025 का चौथा सप्ताह। NEET 2025 एडमिट कार्ड मई 2025 का पहला सप्ताह। NEET 2025 परीक्षा मई 2025 का पहला सप्ताह। NEET 2025 प्रोविजनल आंसर की जारी और आपत्ति प्रस्तुत करने की तिथि मई 2025 का चौथा सप्ताह। NEET 2025 परिणाम और अंतिम उत्तर कुंजी जून 2025 का दूसरा सप्ताह। NEET परीक्षा पैटर्न के अनुसार यह 200 मिनट या 3 घंटे और 20 मिनट की अवधि का पेपर पेंसिल आधारित परीक्षण पीबीटी है। इसमें भौतिकी, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान से कुल 200 वस्तुनिष्ठ प्रकार के बहुविकल्पीय प्रश्न एमसीक्यू होते हैं। प्रत्येक खंड को दो खंडों में बांटा गया है, खंड ए और खंड बी, जिसमें क्रमशः 45 और 15 प्रश्न हैं। खंड बी के अंतर्गत परीक्षार्थियों को 15 में से 10 प्रश्न हल करने होते हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए चार अंक होते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक की नकारात्मक अंकन होता है। निम्न तालिका परीक्षा की विस्तृत संरचना प्रस्तुत करती है। धारा प्रश्नों की संख्या, कुल मार्क भौतिकी अनुभाग ए पैंतीस एक सौ चालीस भौतिकी अनुभाग बी पंद्रह चालीस रसायन विज्ञान अनुभाग ए पैंतीस एक सौ चालीस रसायन विज्ञान अनुभाग बी पंद्रह चालीस वनस्पति विज्ञान अनुभाग ए पैंतीस एक सौ चालीस वनस्पति विज्ञान अनुभाग बी पंद्रह चालीस प्राणी विज्ञान अनुभाग ए पैंतीस एक सौ चालीस प्राणी विज्ञान अनुभाग बी पंद्रह चालीस। उम्मीद है कि NEET 2025 परीक्षा पैटर्न पिछले साल जैसा ही रहेगा। पिछले दो सालों से NEET की संरचना स्थिर बनी हुई है। NEET 2025 पाठ्यक्रम। पिछले साल NEET के सिलेबस में बड़े बदलाव हुए थे। तीनों विषयों में से प्रत्येक से कई टॉपिक हटा दिए गए थे। दूसरी ओर प्रत्येक विषय में कुछ टॉपिक जोड़े भी गए थे। बदलाव के पीछे का कारण बताते हुए एनटीए ने कहा, कोविड 19 परिदृश्य के कारण विभिन्न स्कूल बोर्डों ने प्रत्येक विषय के पाठ्यक्रम के कुछ हिस्सों को हटा दिया। हटाए गए हिस्से को अभी भी इन बोर्डों द्वारा वापस नहीं लिया जा रहा है। हटाए गए हिस्से विभिन्न बोर्डों में एक समान नहीं थे, इसलिए पाठ्यक्रम में संशोधन के लिए एनटीए को कई अनुरोध प्राप्त हुए। विषयवार पाठ्यक्रम नीचे दिया गया है। भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, भौतिकी और मापन, भौतिक रसायन, रसायन विज्ञान की मूल अवधारणाएं, जीवित विश्व में विविधता, गति विज्ञान परमाणु की संरचना, प्राणियों और पौधों में संरचनात्मक संगठन, गति के नियम, रासायनिक बंधन और आणविक संरचना, कोशिका संरचना और कार्य कार्य, ऊर्जा और शक्ति, रासायनिक ऊष्म प्रवैगिकी प्लांट फिजियोलॉजी घूर्णी, गति समाधान, मानव मनोविज्ञान, आकर्षण, शक्ति संतुलन, प्रजनन, ठोस और द्रव के गुण, रेडॉक्स अभिक्रियाएं और आनुवंशिकी और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, विकास, ऊष्म प्रवैगिकी, रासायनिक गतिकी जीव विज्ञान और मानव कल्याण, गैसों का गतिज सिद्धांत, अकार्बनिक रसायन शास्त्र तत्वों का वर्गीकरण और गुणों में आवर्तिता, जैव प्रौद्योगिकी और इसके अनुप्रयोग, दोलन और तरंगें, पी ब्लॉक तत्व, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, डी और एफ ब्लॉक तत्व, वर्तमान बिजली समन्वय, यौगिक विद्युत धारा एवं चुंबकत्व के चुंबकीय प्रभाव, कार्बनिक रसायन विज्ञान, कार्बनिक यौगिकों का शुद्धिकरण और लक्षण निर्धारण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धाराएं, कार्बनिक रसायन विज्ञान के कुछ बुनियादी सिद्धांत, पारिस्थितिकी और पर्यावरण, विद्युत चुंबकीय तरंगें, हाइड्रोकार्बन प्रकाशिकी, हैलोजन युक्त कार्बनिक यौगिक पदार्थ और विकिरण की दोहरी प्रकृति, ऑक्सीजन युक्त कार्बनिक यौगिक परमाणु और नाभिक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों, जैविक अणुओं, प्रयोगात्मक कौशल, व्यावहारिक रसायन विज्ञान से संबंधित सिद्धांत। NEET का सिलेबस 2025 संभवतः पिछले साल जैसा ही रहेगा। एनटीए द्वारा अपडेट किया गया NEET 2025 सिलेबस पीडीएफ परीक्षा की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध होगा। यदि पैटर्न समान रहता है तो उम्मीदवार नीचे दिए गए NEET सिलेबस पीडीएफ को देख सकते हैं। डाउनलोड करना एनटीए पाठ्यक्रम NEET 2024 पीडीएफ। NEET 2025 की तैयारी। NEET 2025 की तैयारी उम्मीदवारों को कम से कम दो साल पहले शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि NEET के पाठ्यक्रम में कक्षा 11 और कक्षा 12 दोनों के अध्याय और विषय शामिल हैं। हालांकि एक छात्र जिसने भौतिकी, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान का समग्र विषय और वैचारिक ज्ञान प्राप्त कर लिया है, वह परीक्षा से एक साल पहले अपनी पूरी NEET की तैयारी शुरू कर सकता है, जो कि उनकी कक्षा 12 शुरू करने के ठीक बाद है। यहां हम NEET 2025 परीक्षा की तैयारी के लिए कुछ टिप्स लेकर आए हैं। NEET ई परीक्षा पैटर्न और संरचना को अच्छी तरह से जानें। NEET की तैयारी का पहला और सबसे महत्वपूर्ण तरीका परीक्षा पैटर्न और संरचना से अवगत होना है। जबकि NEET परीक्षा पैटर्न ऊपर दिया गया है, छात्रों को परीक्षा संरचना के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए पिछले वर्षों के NEET प्रश्न पत्रों को देखने की भी सलाह दी जाती है। NEET के पाठ्यक्रम को अच्छी तरह से समझ लें। उम्मीद है कि NEET 2025 का पाठ्यक्रम पिछले साल जैसा ही होगा, इसीलिए उन्हें NEET के पाठ्यक्रम को अच्छी तरह से पढ़ना चाहिए और उन अतिरिक्त क्षेत्रों की जांच करनी चाहिए और उनकी तैयारी करनी चाहिए जिन्हें उन्होंने अपनी कक्षा 11 और कक्षा 12 में नहीं पढ़ा है। ताकत और कमजोरियों का विश्लेषण करें। उचित तरीके से तैयारी करने के लिए अपनी ताकत और कमजोरियों का आकलन करना बहुत महत्वपूर्ण है। विश्लेषण के आधार पर आपको कमजोर क्षेत्रों में सुधार करने और मजबूत क्षेत्रों को संशोधित करने के लिए तैयारी की रणनीति बनानी चाहिए ताकि आप उन पर ध्यान न खोएं। अभ्यास। तैयारी के साथ साथ विभिन्न स्रोतों जैसे कि NEET मॉक टेस्ट, पूर्ण लंबाई और अनुभागीय, पिछले वर्षों के NEET प्रश्न पत्रों को हल करना, टेस्ट सीरीज आदि से अभ्यास करना महत्वपूर्ण है। विशेषज्ञ और टॉपर के सुझावों के आधार पर निम्नलिखित पुस्तकों को NEET के लिए सर्वोत्तम अध्ययन सामग्री के रूप में सुझाया गया है। NEET भौतिकी के लिए सर्वश्रेष्ठ पुस्तकें। कक्षा 11 भौतिकी के लिए एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक। कक्षा 12 भौतिकी के लिए एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक ऑब्जेक्टिव फिजिक्स डीसी पांडे। भौतिकी के मूल सिद्धांत हैलिडे, रेसनिक और वॉकर द्वारा। भौतिकी की अवधारणाएं एचसी वर्मा द्वारा। फंडामेंटल फिजिक्स प्रदीप। सामान्य भौतिकी में समस्याएं आई इरोडोव NEET रसायन विज्ञान के लिए सर्वश्रेष्ठ पुस्तकें।
कक्षा 11 के लिए एनसीईआरटी रसायन विज्ञान की पाठ्य पुस्तकें कक्षा 12 के लिए एनसीईआरटी रसायन विज्ञान की पाठ्य पुस्तकें दिनेश रसायन शास्त्र गाइड, ऑन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए मॉरिसन और बॉयड द्वारा ऑन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, अरिहंत द्वारा ऑन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऑब्जेक्टिव, कक्षा 11 और कक्षा 12 के लिए मॉडर्न की रसायन विज्ञान की एबीसी, भौतिक रसायन शास्त्र ओपी टंडन, भौतिक रसायन शास्त्र पी बहादुर, संक्षिप्त अकार्बनिक रसायन विज्ञान जे डी ली द्वारा वी के जायसवाल अकार्बनिक, एम एस चौहान कार्बनिक और एन अवस्थी भौतिक द्वारा अभ्यास पुस्तकें। NEET जीव विज्ञान के लिए सर्वश्रेष्ठ पुस्तकें एनसीईआरटी जीव विज्ञान कक्षा 11 पाठ्य पुस्तक, एनसीईआरटी जीव विज्ञान कक्षा 12 पाठ्य पुस्तक, टूमैन का जीव विज्ञान भाग एक और दो, दिनेश द्वारा वस्तुनिष्ठ जीव विज्ञान ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी अंसारी द्वारा, प्रदीप प्रकाशन की जीव विज्ञान जीव विज्ञान जी आर बाथला प्रकाशन, SC वर्मा जीव विज्ञान NEET 2025 प्रश्न पत्र 2025 के लिए NEET प्रश्न पत्र तेरह भाषाओं में होंगे। उम्मीदवारों को आवेदन पत्र भरते समय अपनी पसंदीदा NEET प्रश्न पत्र भाषा का चयन करना होगा और यह सुनिश्चित करना होगा कि उन्हें उनके द्वारा चुनी गई भाषा का प्रश्न पत्र मिले। परीक्षार्थियों को परीक्षा के बाद NEET प्रश्न पत्र परीक्षा केंद्र के बाहर ले जाने की अनुमति है। कुल चार सेट होंगे, जिनमें से प्रत्येक को छह उपसेट में विभाजित किया जाएगा। प्रत्येक पेपर में कुल 200 प्रश्न होंगे, जिनमें से उम्मीदवारों को 180 का प्रयास करना होगा, जबकि प्रत्येक NEET प्रश्न पत्र में प्रश्न समान है। विषयों या प्रश्नों की व्यवस्था या स्थिति अलग अलग होगी। NEET 2025 के इच्छुक उम्मीदवार पिछले वर्षों के NEET प्रश्न पत्र, उत्तर कुंजी और समाधान नीचे देख सकते हैं। परीक्षा में शामिल होने की योजना बनाने वाले छात्रों को प्रश्न प्रकारों और विषयों से परिचित होने और तदनुसार तैयारी करने के लिए पिछले वर्षों के NEET प्रश्न पत्रों को हल करना चाहिए। NEET 2025 की अटकलें। NEET 2024 को लेकर चल रहे बड़े विवाद को देखते हुए NEET 2025 परीक्षा के तरीके में बदलाव या अलग अलग राज्यों के लिए अलग अलग NEET परीक्षा आयोजित करने के बारे में अटकलें लगाई जा रही हैं। रिपोर्टों के अनुसार शिक्षा मंत्रालय पेपर लीक की घटनाओं से बचने के लिए परीक्षा के तरीके को कंप्यूटर आधारित या ऑनलाइन करने की योजना बना रहा है। इसके अलावा मंत्रालय परीक्षा को दो स्तरीय, प्रारंभिक और अंतिम बनाने के विचार पर भी विचार कर रहा है, जिसे दो अलग अलग निकायों द्वारा आयोजित किया जाएगा, जबकि एनटीए प्रारंभिक परीक्षा आयोजित कर सकता है। अन्य आयोजक जैसे कि National Board on of Examination in Medical Sciences NBEMS या केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई अंतिम NEET परीक्षा के लिए संचालन निकाय हो सकते हैं। आनसी।
दूसरी ओर पश्चिम बंगाल और कर्नाटक की राज्य सरकारों ने NEET को पूरे देश के लिए आयोजित एकमात्र मेडिकल प्रवेश परीक्षा होने के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया है और अपनी खुद की राज्य स्तरीय स्नातक मेडिकल प्रवेश परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया है। हालांकि यह अभी भी योजना के चरण में है और अंतिम निर्णय लिया जाना बाकी है। NEET 2025 पात्रता मानदंड। NEET 2025 पात्रता मानदंड पिछले साल की तरह ही रहने की उम्मीद है। पिछले साल कक्षा 11 और कक्षा 12 में पढ़े जाने वाले विषयों और स्कूली शिक्षा के संदर्भ में NEET मानदंड बदल गए थे। नीचे NEET पात्रता मानदंड 2025 पर एक नजर डालें। अभ्यर्थियों को रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान, जैव प्रौद्योगिकी और अंग्रेजी विषयों के साथ कक्षा बारहवीं बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए या उसके लिए उपस्थित होना निर्धारित होना चाहिए। सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों को न्यूनतम 50 प्रतिशत अंक प्राप्त करने चाहिए तथा आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों को 45 प्रतिशत, सामान्य पीडब्ल्यूडी तथा 40 प्रतिशत SC, एसटी, ओबीसी, आरक्षित पीडब्ल्यूडी अंक प्राप्त करने चाहिए। प्रवेश के समय अभ्यर्थी की आयु 17 वर्ष होनी चाहिए अथवा 31 दिसंबर 2025 तक आयु 17 वर्ष हो जाएगी। तदनुसार अभ्यर्थी की न्यूनतम जन्मतिथि 31 दिसंबर 2008 होनी चाहिए। कोई ऊपरी आयु सीमा नहीं है। भारतीय नागरिक, भारत के विदेशी नागरिक, ओसीआई, जो किसी विदेशा विश्वविद्यालय से MBBS, BDS करना चाहते हैं, उन्हें भी NEET 2025 के लिए अर्हता प्राप्त करनी होगी। पिछले साल किए गए बदलावों के अनुसार जिन उम्मीदवारों ने भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान या जैव प्रौद्योगिकी और अंग्रेजी को अतिरिक्त विषय के रूप में पढ़ा है या पढ़ रहे हैं, उन्हें भी परीक्षा में बैठने के लिए पात्र माना जाएगा। इसके अलावा जिन उम्मीदवारों ने ओपन स्कूल से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है, वे भी पात्र होंगे। NEET 2025 आवेदन प्रक्रिया। NEET 2025 आवेदन पत्र परीक्षा की आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन जारी किए जाएंगे। आवेदकों को आवेदन शुल्क के भुगतान सहित NEET आवेदन पत्र ऑनलाइन मोड में भरना और जमा करना होगा। NEET आवेदन पत्र की चरण दर चरण प्रक्रिया नीचे दी गई है। NEET 2025 की आधिकारिक वेबसाइट neet dot N T A online dot in या exam dot N T A A C dot in NEET पर जाएं। आवेदन पत्र जारी होने पर सटीक यूआरएल प्रदान किया जाएगा। नवीनतम समाचार अनुभाग के अंतर्गत NEET 2025 पंजीकरण टैब पर क्लिक करें। निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और सहमति चेकबॉक्स पर क्लिक करें। आपसी का व्यक्तिगत और संपर्क विवरण जैसे अनिवार्य विवरण दर्ज करें और एक पासवर्ड बनाएं। अपने मोबाइल नंबर और ईमेल पते पर प्राप्त ओटीपी दर्ज करके विवरण सत्यापित करें।
पंजीकरण संबंधी जानकारी जैसे आवेदन संख्या और पासवर्ड उम्मीदवारों को ईमेल के माध्यम से भेजे जाएंगे। आवेदन पत्र पूरा करने के लिए NEET 2025 पंजीकरण क्रेडेंशियल के साथ लॉगिन करें। प्रत्येक अनुभाग में अनिवार्य विवरण भरें, जैसे कि व्यक्तिगत, शैक्षिक, प्रश्न पत्र का माध्यम, परीक्षा, शहर, वरीयता, दस्तावेज अपलोड, फोटो, हस्ताक्षर, उंगली और अंगूठे के निशान, श्रेणी प्रमाण पत्र आदि और अन्य जानकारी। सी आवेदन शुल्क का भुगतान credit debit card, net banking और यूपीआई के माध्यम से ऑनलाइन करें। NEET 2025 आवेदन शुल्क पिछले साल के समान ही रहने की संभावना है। नीचे दी गई तालिका NEET 2025 के लिए अपेक्षित श्रेणीवार आवेदन शुल्क दर्शाती है। वर्ग आवेदन शुल्क भारतीय रुपये में सामान्य एनआरआई एक हज़ार सात सौ, सामान्य ईडब्ल्यूएस, ओबीसी एनसीएल एक हज़ार छह सौ, SC, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी, तृतीय लिंग एक हजार, भारत से बाहर के उम्मीदवार नौ से पाँच सौ। NEET 2025 admit card, NEET admit card या हॉल टिकट परीक्षा केंद्र पर ले जाने के लिए अनिवार्य दस्तावेज है। एनटीए केवल पंजीकृत उम्मीदवारों के लिए NEET 2025 एडमिट कार्ड ऑनलाइन मोड में जारी करेगा, संभवतः मई 2025 के पहले सप्ताह में, परीक्षा तिथि से कुछ दिन पहले। परीक्षार्थियों को परीक्षा वेबसाइट पर लॉगिन करके और नीचे दिए गए चरणों का पालन करके इसे डाउनलोड करना होगा। NTA NEET 2025 website neet dot T online dot in या exam dot N T A dot S in NEET पर जाएं। वास्तविक यूआरएल एडमिट कार्ड जारी होने पर प्रदान किया जाएगा। NEET 2025 एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए दिए गए लिंक पर क्लिक करें। NTA NEET 2025 आवेदन संख्या और पासवर्ड या कोई अन्य उपलब्ध लॉगिन विकल्प दर्ज करें। सुरक्षा पिन दर्ज करें। NEET UG 2025 admit card download करें। एकाधिक प्रिंटआउट लें। NEET 2025 केंद्र 2025 में NEET परीक्षा केंद्रों की कुल संख्या लगभग 5000 होने की संभावना है, जो भारत और विदेशों में 570 से अधिक शहरों में स्थित होंगे। पिछले कुछ वर्षों में भारत भर में परीक्षा शहरों की कुल संख्या में तेजी से वृद्धि हुई है। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय परीक्षा शहरों की संख्या स्थिर रही है, जो 14 है। उम्मीद है कि NEET 2025 परीक्षा शहरों की संख्या पिछले साल की तुलना में अधिक होगी। पिछले साल परीक्षा केंद्रों की कुल संख्या 4850 थी और भारत में NEET परीक्षा शहरों की संख्या पाँच सौ सत्तानवे और विदेशों में 14 शहर थे। उम्मीदवारों को वरीयता क्रम में दो परीक्षा शहरों का चयन करना होगा। एनटीए उम्मीदवारों की प्राथमिकताओं और उपलब्धता के आधार पर NEET 2025 परीक्षा केंद्र आवंटित करेगा। पिछले साल एनटीए ने घोषणा की थी कि NEET के लिए कोई अंतर्राष्ट्रीय परीक्षा शहर नहीं होगा। हालांकि बाद में यह घोषणा की गई कि NEET पिछले साल की तरह 14 अंतर्राष्ट्रीय शहरों में आयोजित किया जाएगा।
NEET 2025 उत्तर कुंजी NEET 2025 प्रोविजनल आंसर की एनटीए द्वारा परीक्षा आयोजित होने के लगभग एक महीने बाद, यानी मई 2025 के चौथे सप्ताह में जारी की जाएगी। उम्मीदवारों को आपत्तियां या चुनौतियां प्रस्तुत करने के लिए चार से पांच दिनों का समय दिया जाएगा। एनटीए विशेषज्ञ पैनल आपत्तियों की समीक्षा करेगा और अंतिम उत्तर कुंजी तैयार करेगा। ईटी 2025 परिणाम की गणना NEET 2025 अंतिम उत्तर कुंजी के आधार पर की जाएगी। ई परीक्षा के समापन के बाद शीर्ष कोचिंग संस्थानों के विशेषज्ञ प्रत्येक प्रश्न पत्र सट या कोड के लिए NEET 2025 उत्तर कुंजी जारी करेंगे। ये अनौपचारिक NEET उत्तर कुंजी हैं और उम्मीदवारों को अपने अनुमानित अंकों की गणना करने के लिए इनका उपयोग करना चाहिए। यह भी पढ़ें। Q R S T code के लिए NEET दो हजार टी चौबीस उत्तर कुंजी NEET 2025 परिणाम एनटीए द्वारा एनआईटी 2025 का परिणाम जून 2025 के दूसरे सप्ताह में घोषित किया जाएगा। एनटीए एनआईटी परिणाम 2025 को मेरिट सूची और स्कोर कार्ड के इस रूप में जारी करेगा। उम्मीदवारों को NTA NIT 2025 वेबसाइट पर लॉगिन करके पीडीएफ प्रारूप में अपने स्कोर कार्ड डाउनलोड करने होंगे। एनआईटी परिणाम के साथ एनटीए आवेदकों, परीक्षार्थियों और योग्य उम्मीदवारों की कुल संख्या के संदर्भ में परीक्षा के डेटा और सांख्यिकी भी जारी करेगा। NEET 2025 कटोनफ NEET 2025 कटोनफ एनटीए द्वारा रिजल्ट के साथ जारी किया जाएगा। परीक्षार्थियों की अधिक संख्या को देखते हुए यह उम्मीद की जाती है कि NEET कटोनफ 2025 पिछले साल की तुलना में अधिक होगी। संदर्भ के लिए हम पिछले साल की NEET कटोनफ लेकर आए हैं। वर्ग कट ऑफ प्रतिशत, cut off score, you are जो I W S पिचासवीं सात सौ सौ बीत एक सौ सतासठ, अन्य पिछड़ा वर्ग चालीसवीं एक सौ दो सत्रह एक सौ उन्नीस, अनुसूचित जाति चालीसवीं एक सौ दो सत्रह एक सौ उन्नीस, अनुसूचित जनजाति चालीसवीं एक सौ सत्रह एक सौ उनतीस, U R I W S P W D forty five I when one सौ सिक्सटी थ्री एक सौ सिक्स, ओ बी सी दिव्यांग चालीस वी एक सौ forty five O M T nine S C P W D चालीस वी एक सौ forty five one two twenty nine S T P W D चालीस वी एक सौ forty one one सौ twenty nine. NEET 2025 counselling NEET counselling या प्रवेश प्रक्रिया परिणाम के लगभग एक महीने बाद शुरू होगी। NEET 2025 Counselling प्रक्रिया दो प्रकार की होगी, एक 15% अखिल भारतीय कोटा AIQ सीटों के लिए और दूसरी 85% राज्य कोटा सीटों के लिए। Medical counselling committee MCC AIQ सीटों के लिए प्रवेश या सीट आवंटन प्रक्रिया आयोजित करती है और राज्य काउंसलिंग या मेडिकल काउंसिल राज्य कोटा सीटों के लिए NEET काउंसलिंग आयोजित करती है।
आवाज़ दे।